UPSC की तयारी हर साल लाखो एस्प्रिंट्स करते हैं लेकिन इसके बाद भीज इसका सफलता दर 0.02 प्रतीशत ही है जिसकी एक वज़ा तो परिक्षा के कटिन स्लेवर्स को माना जाता है लेकिन इसकी दूसरी वज़ा भी है और वो है परिक्षा की तयारी के दौरान एस्प्र करते हैं जो पहली बार परिक्षा की तयारी कर रहे होते हैं दोस्तों अगर आप भी UPSC की परिक्षा के तयारी को शुरू करने की सोच रहे हैं तो आज की ये वीडियो पूरी जरूर देखे नमब वन पूरा स्लेवर्स कवर करें UPSC की तयारी की शुरुआत में सबसे आए हो UPSC का स्लेवर्स बड़ा है और परिक्षा में किसी भी सब्जेक्ट से सवाल आ सकते हैं इसलिए पूरे स्लेवर्स को अच्छे से पढ़ना बेहत जरूरी है जो परिक्षा में सफलता के लिए बेहत जरूरी है नमब दो छोटे नोट्स बनाए अब तयारी तो शुर नहीं बनाए उन्हें ऐसा बनाए जो आपको एक बार में पढ़कर समझा जाए इससे स्लेवर्स के खत्म हो जाने के बाद आपको रिवीजन में आसानी होगी और आप जल्दी से सारी टॉपिक्स कवर कर पाएंगे नमब तीन सी सेट को गंभीरता से लिए सी सेट को हलके मे त्यारी को सीरियस ले और उसे बाकी सब्जेक्स की तरह ध्यान लगा कर पड़े नमब चार करेंट अफेर्स पर फोकस यूपिसी की तैयारी के लिए करेंट अफेर्स काफी इंपोर्टिंट माना जाता है अगर आप तैयारी शुरू कर रहे हैं तो आपको पिछले या किसी किताब की मदद से जरूर पड़े नमब पांच पिछले सालों के पेपर की मदद ले यूपिसी की तैयारी के दुरान पिछले सालों के पेपर पड़ने की सलाथ दी जाती है जो की बेहत जरूरी है पिछले साल के पेपर तैयारी के लिए रेडार की तरह होने चाहि जो आपकी तैयारी को दिशा प्रदान करते हैं आपके बेसिक नौलिज को बढ़ाने के अलावा पिछले साल के पेपर आपके मांद